नमस्ति दोस्तों मेनू के औरगनिक वेजीटेवल गार्डेन में आपनों का बहुत बहुत स्वागत है तो आज यह वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है जी हाँ दोस्तों क्योंकि जाड़ा आ गया है और हमें विंटर वेजीटेवल लगाना है अपने छट पर और बहुत सारे पाउधे जो हैं कि ट्रांस्प्लांट करने हैं तो हमने आपको बताया था कि हम पाट की विवस्था करेंगे तो आज हम ऐसी चीज से ग्रोबैक बनाएंगे कि जो हम सबके घर में होती है और हम उसे फेक देते हैं और वह परियावरण में जाकर के गंदगी फैलाती है दिकम्पोज भी नहीं होती तो आप तो आप जानी गए होंगे वह क्या चीज है जी हां दोस्तों वह है प्लास्टिक प्लास्टिक का पैकेट हमारे घरों में आता ही है कीचन का समान हो या कोई भी प्रोडक्ट हो प्लास्टिक पैकेट में ही हमारे घर में आता है तो आप यह देख रहे हैं यह ग्रो बैग है market से खरीदा हुआ, मजबूत ग्रो बैग आप घर पर ही बना सकते हैं plastic packet से, तो यहाँ पर देखे कुछी ग्रो बैग मैं बना ली हूँ, यहाँ देख रहे हैं आप। यह प्लास्टिक पैकेट है और बहुत ही मजबूत है। इसे बनाई हूँ मैं और कुछ देखिए, प्लास्टिक पैकेट मैं लाई हूँ। लगा हुआ भी आप देख सकते हैं ये भी प्लास्टिक का पैकेट है बड़ा सा तो जैसा पैकेट रहेगा वाइसा पौधा आप लगा सकते हैं बहुत लगाई हूं टामाटर वो आप देख भी सकते हैं और इस बार भी लगाऊंगी और ये सारे जो छोटे छोटे पैकेट है तो आप चाहें तो इसमें जो पतेदार सब्जियां होती है या लहसुन होता है उनको भी आप लगा सकते हैं थोड़ी-थोड़ी मात्रा में और नहीं तो फिर आप कोई भी फ्लावर प्लांट जो छोटे पार्ट में लगा जाता है वो लगा सकते हैं तो कोई भी प्लांट या सब्जी लगाने के लिए पहले हम प्लास्टिक पैकेट से ग्रूबैक बनाएंगे तो यहां पर देखिए बना हुआ है लेकिन मैं आज आपको बना करके दिखाऊंगी इस वीडियो में और बनाने के बाद यह लांग लास्टिक होता है मतलब कम से कम दो-तीन साल तो यह आराम से आपके गार्डेन में लगातार यूज करेंगे तब भी रहेगा क्योंकि प्लास्टिक आप जानते ही है कि जल्दी खराब नहीं होता तो यह मोटा वाला प्लास्टिक है तो यह दो-तीन साल आराम से आपके बग्या में रहेगा आप यूज कर सक तो चलिए पहले हम गुरुबैक बनाते हैं, देखिए एक करप के कोने से आप थोड़ा सा खोलड करेंगे इसे, आधा खोल करना है, आधा खोल करके जो अंदर से हात डाले हैं आप भूसे पकड़ लें, फिर दूसरी तरब का आधा खोल करें, इस तरह से दोनों तरफ से आधा आधा खोल करने के बाद ये जो अंदर से हाथ डाले हैं इसे पकड़ करके हम उलट देगें प्लास्टिक को उलटने के बाद इसे सेट करना है इसे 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 इघ ग्तो फ्लास्टिक करना हैं इसे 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 तरह से गिए दोनो कोनो को पकड़ के हमने उलड दिया है प्लास्टिक पेकेट को और इस तरह से देखे ग्रोबैक के सित में आ गया और ऊपर से थूड़ा थोड़ा मोर देंगे लगभब को दोदो इंच प्लास्टिक को इस दरए से खोड़ कर देंगे ताकि जो उबर से मूड जाता है तो ये मूड़ेगा नहीं ग्रोबैक की भी तरफ डम टाइद रहेगा और अब हमें नीचे कुछ खोल बनाने हैं तो कम से कम इसमें 6-7 खोल बना दीजिएगा नीचे से आप चाहे तो किसी राड को गरम करके पतले राड को गरम करके भी खोल बना सकते हैं जैसा कि आप देख रहे हैं यहां पर बना हुआ है ये एक पतला राड था उसे मैं गरम करके खोल करी हूं गोल गोल है और या आप च तरफ से थोड़ी थोड़ी प्लास्टिक पपड़ने के बाद छोटा-छोटा होल बना देंगे ताकि जो इच्छा पानी होगा वो निकल जाएगा अभी मैं दो होल बना के आपको दिखा दे रहे हैं इस तरह से देखिए दो हूल बना दी मैं और इसी तरह से मैं छे साथ होल इसमें बना दूंगी ताकि जो इच्छा पानी हो उड़े नाऊंफ हो जाएगा और इस तरफ से छोटे बड़े पैकेट का आप ग्रोव बैग बना सकते हैं तो यहां पर देखिए एक छोटे पैकेट से में बना दे रही हूँ जिसको भी उसी तरफ से करना है और जो भी खादे पदार्थ हो या निर्मा वगरे की प्लास्टिक हो तो उसे धुल देजिएगा जिसको भी उसी तरफ से करना है दोनों तरफ से आधा अधा खोड़ करके पकड़ लेना है अंदर वाले हाग से फिर प्लास्टिक हो सिठा का देना है अलट देंगे यह ग्रोव बैग का प्रेस हो जागा इसका देखे और उपर से इस तरफ से थोड़ा थोड़ा खोल कर देंगे तो यह देखे दो ग्रोव बैग बन गया और इस तरह से आप अपने घर के सारे प्लास्टिक के पैकेट में कुछ पाधा या सब्जियां लगाना चाहें तो लगा सकते हैं और फ्री का ग्रोव बैग है काफी समय तक रहता है जल्दी खराब नहीं होता आसा करते हूं कि वीडियो यूश्फूल जरूर होगा और इस ग्रोव बैग के पैसे भरते हैं यह अगले